नमस्कार, Dwivedi Jikakitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मीठा सभी को अच्छा लगता है और मीठे में खासकर हम सभी के घर हलवा का रेसिपी झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। हमने लिया है एक कप सूजी, जो कि बारीक वाली सूजी है। आपके पास कोई भी सूजी हो, मोटी या बारीक, दोनों चलता है। और यहाँ पे हमने लिया है छः से सात दाना पिस्ता है, इस तरह आप देख सकते हैं, जिन्हें हमने दो घंटे के लिए पानी में डाल दिया था। और इसके बाद ये भीग कर देखिए आप, ठीक डबल हो गया है और डबल से भी ज़्यादा हो गया है बड़ा। और बिल्कुल आप देख सकते हैं इसका छिलका हम उतारते हुए आपको दिखा रहे हैं कि बिल्कुल ग्रीन ग्रीन देखने में लगता है और इसका छिलका बहुत आसानी से उतर जाता है, खासकर जब आप भिगो के इसका छिलका उतारते हैं। तो आप देख सकते हैं ना, इस तरह से हमने इसका छिलका उतार लिया है, बिल्कुल आसानी से उतर जाता है। तो इस तरह से हमने पिस्ता का छिलका उतार लिया। और यहाँ पर हमने जो काजू लिया है, काजू को इस तरह से अलग-अलग कर दे रहे हैं ताकि इसमें अगर कोई कीड़ा वगैरह हो तब भी पता चले और हलवा में इस तरह डालने से थोड़ा सा अच्छा लगता है। और वहाँ पे हमने इलायची कुछ लिया है जिसे हम बारीक पीस लेंगे। तीन दाना इलायची है। तो चलिए अब यहाँ पे हमने पिस्ता को बारीक काट ले रहे हैं। बिल्कुल बारीक आप काटेंगे तो इसमें दस से पंद्रह काट के तैयार कर लेंगे आप। चलिए अब यहाँ पे जो हमने इलायची लिया उसे अभी हम बारीक पीस लेंगे। अब यहाँ पे हम कढ़ाई रखे हैं और कढ़ाई में डालते हैं देसी घी है। यहाँ पे जितना ही सूजी है, छोटे कप से हमने एक कप सूजी लिया है और एक कप ही घी यहाँ पे हम डाल रहे हैं। इसके बाद इसमें हम तुरंत सूजी डाले हैं और मीडियम आंच पे हम इन्हें चलाते हुए भूनेंगे।
ज़्यादा हाई फ्लेम ना हो। जब तक इधर हमारा सूजी भुना रहा तब तक हम इसका सीड़ा बना ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमने एक कप चीनी लिया है। जिस कप से हमने सूजी लिया था उसी कप से एक कप चीनी है। बिल्कुल परफेक्ट आपका मीठा बन के तैयार होगा। और इसमें हम डालते हैं चार कप पानी, यानी एक कप चीनी उसमें चार कप पानी डाले हैं। और उसके बाद इसमें हम डालते हैं केसर का धागा है दस से पंद्रह, और इन्हें हम पकने देते हैं। तो चलाते हुए हम इन्हें पका लेंगे। दो से तीन मिनट तक पकेगा अच्छी तरह से। आप देख सकते हैं सीढ़ा हमारा पक रहा है और तीन मिनट तक पकते हुए हो गया। अब इनको हम गैस को ऑफ कर दे रहे हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं लमसम हमारा सूजी जो है भुना गया है। तो काजू जो है इसी में हम डाल देते हैं और डालते हुए हम इनके साथ में ही भून लेंगे। आप चाहें तो कोई भी मेवा इसमें डाल सकते हैं, चाहे तो बादाम डाल लें, गरी का बुरादा डाल लें, गड़ी डाल लें, जैसे भी आप चाहें इसमें मेवा का यूज कर सकते हैं। अब हमारा जो सूजी है अच्छी तरह भुना गया तो इसमें जो सीड़ा हमारा है इसको हम डाल देते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं। और डालकर तुरंत हम चलाएंगे। और यहाँ पे हमने हाई फ्लेम किया है इस वक्त, क्योंकि पानी का मात्रा थोड़ा सा ज़्यादा है, तो हम हाई फ्लेम पे थोड़ी देर इन्हें पकाएंगे अच्छी तरह। चलाते हुए हमें पकाना है। और इस तरह से आप जब एक बार अपने घर में हलवा बनाएंगे तो आपको बार-बार लगेगा कि क्यों ना हम फिर बनाकर और खाएं। आपका काफ़ी सभी लोग तारीफ़ करके खाएंगे। आप चाहें तो इन्हें पूड़ी से या रोटी से इंजॉय कर सकते हैं। तो इन्हें चलाते हुए आप इन्हें गाढ़ा कर लें। इस तरह से आप देख सकते हैं, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपके पास केसर ना हो तो थोड़ा सा फ्रूट कलर इसमें दो बूंद डाल दें, इसका कलर अच्छा आ जाता है। थोड़ा सा देखने में लगेगा कि बहुत सुंदर लग रहा है हलवा। और कोई भी चीज़ जब आपको देखने में अच्छा लगे तो खाने का मन करता है। अब इसमें हम ऊपर से एक चम्मच घी और डालते हैं। ऊपर से घी डालने के बाद क्या होता है कि इसका स्वाद और बढ़ जाता है। और इसमें डालते हैं इलायची पाउडर, थोड़ा सा पिस्ता दाना जो हमने काट के रखा था। अब आप देख सकते हैं अच्छी तरह से हम इन्हें मीडियम आंच पे चलाते हुए गाढ़ा कर ले रहे हैं। एक चम्मच और घी हमने डाल दिया और फिर पूछिए मत कि क्या रंग ये हलवा लाएगा। ये देखिए आप, देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना। और सोचिए ना कि आप जब खाएंगे तो कितना अच्छा लगेगा। इस तरह आप देखिए, बिल्कुल दाना दाना सूजी का अलग लग रहा है और बहुत लाजवाब हलवा बन के तैयार हुआ है। घी ऊपर से जब आप डाल देते हैं ना तो हलवा बिल्कुल रिच वाला आ जाता है। तो अब हम इन्हें अच्छी तरह से सुखा लेंगे, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अब आप देख सकते हैं घी घी दिख रहा है नीचे और कढ़ाई से हमारा हलवा अलग हो गया है। तो चलिए अब इन्हें हम प्लेटिंग कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। स्वाद में तो पूछिए मत, क्या लाजवाब लगेगा। अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।